जिक्र अगर हीरो का होगा, जिक्र अगर हीरो का होगा तो नाम हिंदुस्तान के वीरों का होगा, नाम हिंदुस्तान के वीरों का होगा। नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। मैं प्रेम कुमार मगहिया पूरे देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। आज पूरा देश, आज पूरा देश सतहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। आज के दिन ही हमारा देश आज़ाद हुआ था, तो आज ऐसे वीर जवानों को याद करने का दिन है। इस अवसर पर जिन्होंने अपना सर्वस्व निछावर कर हमारे देश को आज़ादी दिलाया, स्वतंत्रता दिलाया, और आज हम लोग इस काबिल हैं कि इस देश में सुख शांति से और आज़ाद होकर घूमते हैं, तो उनका योगदान होगा। आइए उन वीरों को याद करते हुए कुछ का देश के ऐसे ऐसे वीर जवान जो भारत के आज़ादी के लिए लड़ते लड़ते अपने प्राण निछावर कर दिए, जवान से लेकर बूढ़े तक, औरत से लेकर मर्द तक, बच्चे तक, सभी स्वतंत्रता के आग में, आज़ादी की लड़ाई के आग में कूद चुके थे। बात करते हैं अठारह सौ सत्तावन की पहली स्वतंत्रता आज़ादी की लड़ाई, बाबू वीर कुंवर सिंह। बाबू वीर कुंवर सिंह जो 80 वर्ष में उनका जवानी आया था, उनका एक गोली बायां, अ, हाथ में लगा था, उन्होंने काट कर फेंक दिया था नदी पार करते हुए, ये कहते हुए कि अंग्रेजों का जहर हम अपने शरीर में नहीं फैलने देंगे। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जो लड़ते लड़ते अपने प्राणों की आहुति दे गई, अपने बच्चों को पीठ पर बांध कर लड़ने वाली झांसी की रानी आज भी इतिहास उनकी चर्चा करते नहीं थकते हैं। ऐसे ही बहुत से महान क्रांतिकारी हुए। खुदीराम बोस जो बहुत ही कम उम्र में 18 या शायद 19 वर्ष में उनको फांसी दे दिया गया। वीर भगत सिंह, बटुकेश्वर दत्त और सुखदेव जो हंस फांस फांसी पे, अ, हंसते हंसते फांसी के झूले पे चढ़ गए। चंद्रशेखर आज़ाद जो एक गोली रहते हुए उन्होंने अपने खुद को मार लिया, लेकिन अंग्रेजों के हवाले अपने आप को नहीं किया। ऐसे ऐसे अनेक उदाहरण हैं, ऐसे वीरों से बड़ी हमारे देश में गाथा है कि कहते हम लोग नहीं थकते हैं। उन लोगों को प्रशंसा करना यानी कि सूर्य को दिया दिखाना समान है। ऐसे ही वीरों को याद करते हुए आज हम और वीरों को बताते हैं। सुभाष चंद्र बोस जिन्होंने आज़ाद हिंद फौज का एक स्थापना ही कर दिया था, एक अलग फौज का ही, देश के आज़ादी के लड़ने के लिए। उनका ही नारा था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा।